हेलो दोस्तों मैं हुखिलिंद जिंग और आज मैं आपको सस्फोर के वारे में बताऊंगा कोड सस्फोर क्या वोता है कि दोस्तों देखे जैसे आपने मेजर माइनर डीमनिश्ट ये हमने सभी जाना सभी के रूल्स जाना इसका भी एक रूल्स होता है दोस्तों सस्फोर का जो रूल्स है 1, 6, 8 1, 6, 8 तो हम C sharp से हम किसी जगह पर भी कर सकते हैं लेकिन हमने अपने पुराने वीडियो में पिछले वीडियो में C sharp को लेकर बताया है, सारे major, minor, diminished तो यहीं पर हम सिलते हैं तो यह हमारा C sharp 1 हो जाएगा और 1, 6 यहां से count करेंगे 1, 2, 3, 4 5, 6, तो यह 1 और यह 6 और 8 1, 6, 8 जो है कि सस्फोर कोड के नाम से जाना जाता है दोस्तों 1, 6, 4 1, 6, 8 यह नाम नहीं है यह टेकनिक है, रूल से इसको आप याद रखें जब भी सस्फोर की बारी आए तो अगर आपको C सस्फोर बोला जाए तो C से आप 1, 6 count करेंगे, अगर G सस्फोर बोला जाए तो G से आप count कर सकते हैं 1, 6, 8 और आप ले कर सकते हैं सस्फोर तो यह टेकनिक है 1, 6, 8 जो कि हलका सा किसी भी गाने पे हलका सा कही ना कहीं पे तचिंग जो दिया जाता है कहीं न कहीं के यूज होते हैं दोस्तों और बहुत ही थोड़ा सा changes कर देता है song के voice को थोड़ा सा effect डाल देता है यह सस्फोर तो दोस्तों इस तरीके से हम और भी वीडियो में सारे quotes के बारे में बता चुके हैं और आने वाले वीडियो में भी बताएंगे तो अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आए तो जरूर सब्सक्राइब कर ले धन्यवार दोस्तों